नमस्कार, आप देख रहे हैं महुआ खबर और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। हमारे इस खास बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस खास बुलेटिन में हम आपको दिखाएंगे बिहार और झारखंड की तमाम छोटी बड़ी अपडेट। तो देखिए हमारी ये खास बुलेटिन बिहार झारखंड। उपेन्द्र कुशवाहा ने CM Nitish से की मुलाकात। चिराग ने अपने जीजा अरुण भारती को दिया टिकट। आरा में जीत की हैट्रिक लगाने पर बीजेपी का जोर। Gopal Mandal ने ठोका मंत्री बनने का दावा। पूर्णिया सीट से pappu yadav ने ठोकी दावेदारी। स्टार प्रचारकों की लिस्ट से बाहर पवन सिंह। उपेन्द्र कुशवाहा ने सीएम हाउस पहुंचकर नीतीश से की मुलाकात। मुलाकात की तस्वीर भी आई सामने। कुशवाहा ने कहा सीएम नीतीश से लिया आशीर्वाद। चिराग ने अपने जीजा अरुण भारती को जमुई लोकसभा सीट से दिया टिकट। इस सीट पर लोकसभा चुनाव के पहले चरण में होगा चुनाव। इस वक्त जमुई से चिराग पासवान है सांसद। आरा लोकसभा सीट से बीजेपी ने झोंकी ताकत, जीत की हैट्रिक लगाने पर दिया जोर। 2019 में राजकुमार सिंह ने बीजेपी की ओर से दर्ज की थी लगातार दूसरी जीत। जेडीयू के चर्चित नेता Gopal Mandal ने ठोका मंत्री बनने का दावा। लोकसभा चुनाव में पार्टी द्वारा उम्मीदवार न बनाए जाने पर दिया बड़ा बयान। कहा सरकार में खाली है कैबिनेट की कुर्सी, अब बनूंगा मंत्री। पूर्णिया सीट से pappu yadav ने ठोकी दावेदारी। जनता के बीच जाकर कहा कांग्रेस मुझे पूर्णिया से चुनाव न लड़ाए, पर मैं पूर्णिया की जनता के साथ रहूंगा। बीजेपी में कम हो रहा पवन सिंह का कद। पहले बीजेपी ने भेजा था बंगाल, पर चुनाव लड़ने से पीछे हटने के बाद अब स्टार प्रचारकों की सूची से भी किया बाहर। वहीं रविशंकर प्रसाद और राजीव प्रताप रूडी जैसे नेताओं के नाम भी गायब। उपेन्द्र कुशवाहा ने सीएम हाउस पहुंचकर नीतीश कुमार से मुलाकात की। इस मुलाकात की तस्वीरें उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट की। कहा बड़े भाई नीतीश कुमार से मुलाकात कर आशीर्वाद लिया। एलजेपी रामविलास के मुखिया चिराग पासवान ने जमुई लोकसभा सीट से अपने जीजा अरुण भारती को टिकट दे दिया है। इस सीट पर लोकसभा चुनाव के पहले चरण में चुनाव होगा। जमुई से इस वक्त चिराग पासवान सांसद है, मगर इस बार वो हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। बता दें कि गुरुवार को नामांकन का आखिरी दिन है। महागठबंधन में बिहार की लोकसभा सीटों के बंटवारे पर लंबे समय से मंथन चल रहा था, पर अब ऐसा लगने लगा है कि सीट बंटवारे पर बात बनने लगी है। खबर आ रही है कि सीट बंटवारे पर बातचीत अंतिम चरण में है, जहां आरजेडी कांग्रेस को नौ सीटें देने के लिए राजी हो गई है। हालांकि अंतिम फैसला आना अभी बाकी है। आरजेडी ने कांग्रेस को नौ सीटें देने पर सहमति जताई है। इनमें कटिहार, सुपौल, वाल्मीकि नगर, पश्चिम चंपारण, भागलपुर, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, पटना साहिब, शिवहर, सासाराम और गोपालगंज में से नौ सीटें देने को तैयार है। हालांकि इसमें पूर्णिया का नाम शामिल नहीं है। बिहार की राजधानी पटना से मुंबई जा रही होली स्पेशल ट्रेन में अचानक आग लगने से हड़कंप मच गया। हादसा आरा बक्सर रेलखंड के कारी सात बिहिया के बीच हुआ। इस दौरान ट्रेनों का परिचालन करीब पांच घंटे तक प्रभावित रहा।
शुरुआती दिनों में कांग्रेस की आरा लोकसभा सीट पर तूती बोलती थी, पर पिछले दो लोकसभा चुनावों में आरा सीट पर कमल खिल रहा है। बीजेपी की कोशिश आरा सीट पर हैट्रिक लगाने की है। 2019 में राजकुमार सिंह ने बीजेपी की ओर से लगातार दूसरी जीत दर्ज की थी। बक्सर सीट लोकसभा चुनाव में बिहार की हॉट सीट बनी हुई है। वर्तमान सांसद और केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे का बीजेपी ने इस सीट से टिकट काट दिया है। बीजेपी ने मिथिलेश तिवारी को इस सीट से टिकट दिया है। हालांकि एसपी आनंद मिश्र का नाम इस सीट से लंबे समय से सुर्खियों में बना हुआ था, पर बीजेपी ने इस सीट से उन्हें उम्मीदवार नहीं बनाया। बांका में धौरैया के आरजेडी विधायक भूदेव चौधरी ने होली में ढोल बजाकर ग्रामीणों को खूब झुमाया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। गांव वालों ने बताया कि ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई विधायक हमारे गांव में इस तरह से आकर के होली खेले और रंग अबीर लगाकर एक दूसरे को होली की बधाई भी दे। बांका में होली पर जबरन रंग लगाने को लेकर दो पक्षों में मारपीट हो गई। महिला और एक युवती के साथ छेड़खानी का प्रयास किया गया। इसका वीडियो भी सामने आया, जो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस मारपीट में एक ऑटो और बोलेरो भी क्षतिग्रस्त हुआ है। वहीं छेड़खानी और रंग डालने का विरोध करने पर वाहन क्षतिग्रस्त कर दिया गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले को शांत करवाया। जेडीयू के चर्चित विधायक Gopal Mandal ने लोकसभा टिकट न मिलने पर राज्य सरकार में अपने मंत्री बनने की दावेदारी ठोकी है। लोकसभा का टिकट जेब में लेकर घूमने का दावा करने वाले Gopal Mandal को जेडीयू ने प्रत्याशी नहीं बनाया। Gopal Mandal ने कहा, कोई बात नहीं, कैबिनेट में जगह खाली है, हम बिहार सरकार में मंत्री बनेंगे। बीजेपी की ओर से 40 स्टार प्रचारकों की सूची सामने आई है, जिसमें भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह का नाम शामिल नहीं है। वहीं रविशंकर प्रसाद और राजीव प्रताप रूढ़ी जैसे बड़े नेताओं के नाम को भी सूची से बाहर किया गया है। जब बीजेपी ने प्रत्याशियों की सूची जारी की थी तो पहले पवन सिंह को बंगाल भेज दिया और अब लिस्ट जारी हुई तो उनमें नाम भी नहीं है। चिराग पासवान के चाचा और रामविलास पासवान के भाई पशुपति कुमार पारस और सन ऑफ मल्लाह मुकेश सहनी की नाव अब तक मझधार में है। जीतन राम मांझी और उपेन्द्र कुशवाहा को खुद की टिकट तो मिली, लेकिन टिकट बांटने की चाहत इस बार धरी की धरी रह गई। पशुपति पारस खुद को कहीं सेट नहीं कर पाए और ना ही किसी पार्टी के साथ गठबंधन की बात बन पाई। मुकेश सहनी और पशुपति कुमार पारस ये दोनों अब तक राजनीतिक सुर्खियों से भी गायब होने लग गए हैं। महागठबंधन में सीटों के बंटवारे को लेकर मंथन जारी है। वहीं पूर्णिया संसदीय सीट अभी सुर्खियों में है, जहां से कांग्रेस के लिए pappu yadav ने दावेदारी ठोकी है। pappu yadav ने पूर्णिया पहुंचकर जनता से बातचीत की, साथ ही जनता के बीच अपने मन की बात रखी। पूर्णिया में होली को लेकर शांति भवन में आयोजित एक समारोह में पहुंचे कांग्रेस नेता pappu yadav ने लोगों को बताया कि सीट शेयरिंग को लेकर जो संशय की स्थिति पूर्णिया सीट के लिए बनी हुई है, उस बीच में उनका क्या स्टैंड है।
जनता से संवाद के बीच pappu yadav ने कांग्रेस आला कमान से कहा कि अगर मुझे पूर्णिया से चुनाव नहीं लड़वाना है तो मना कर दीजिए, पर पप्पू पूर्णिया छोड़कर नहीं जाएगा। हालांकि आरजेडी से बीमा भारती ने भी पूर्णिया से चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है। बिहार बोर्ड की बारहवीं का रिजल्ट जारी हो चुका है, जिसमें सतासी दशमलव दो एक फीसदी बच्चों ने सफलता हासिल की थी। अब दसवीं के छात्रों का इंतजार भी खत्म होने वाला है। बीएसई भी जल्द ही रिजल्ट घोषित करेगा। खबर है कि इकतीस मार्च तक रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। पिछले दो दिनों से मुंगेर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में खुलेआम लोगों के द्वारा हथियारों का प्रदर्शन किया जा रहा है। हालांकि इस मामले में पुलिस ने दोनों तरफ से एफआईआर दर्ज कर एक को जेल भेज दिया है और अब पुलिस द्वारा हथियार की बरामदगी के लिए छापेमारी भी की जा रही है। झारखंड में एक बार मौसम ने फिर से करवट ली। दो दिनों तक आंधी, बारिश और वज्रपात के संकेत दिखाई दे रही है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के कई हिस्सों में तीस और इकतीस मार्च को बारिश हो सकती है। इन दो तारीखों पर लोगों को सचेत रहने की हिदायत भी दी गई है। सरायकेला खरसावां जिला पुलिस ने रांची रिम्स स्थित कैदी वार्ड से फरार कुख्यात अपराधी राजा सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। उसके साथ उसका साथी छोटू गोप भी गिरफ्तार किया गया है। इसकी जानकारी खुद पुलिस अधीक्षक मनीष टोप्पो ने दी है। फिलहाल इस खास बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया के तमाम ऐसे ही अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए महुआ खबर। नमस्कार।